नमस्कार दोस्तों स्वागत हमारे चनल पर और आज हम बताएंगे हमने अपनी कनेक्टिविटी यानि कि अपने पाउर सिस्टम को कैसे मैनेज किया हुआ है और कैसे क्या के सेफटी एकुपमेंट लगाया हुआ है तो चलिए बने रहे वीडियो साथ चलते तो मैं आपका पा से फिर आउट हुआ है तो मैंने दोनों इंपुट और आउट्पुट में इस में को लगा दिया है और यह कंट्रोलर बहुत ही अच्छा है इसमें हम जितना में बोल्टेज सेट कर देंगे उस से उपर यह आगे सर्कुट को नहीं बढ़ाएगा इसी तरह मिनमम के लिए ठ ठीक दोस्तों इसके बाद यह जो आया है यह मेरा आया है यहां पर जो मेरा इस्टेबलाइजर रखा हुआ है ठीक है क्योंकि बोल्टेज उतार चड़ा होता तो यह महां से आने के बाद इस्टेबलाइजर से आने के बाद यह आया है मेरा इस इन्वार्टर पर और यह इन तो उस condition मेरे दूसरा backup inverter वर्क करता है यह reality जुड़ा हुआ सिर्फ मुझे plug भर बदलने का काम रहेगा इसलिए मैंने यहाँ पर दो inverter stand by में लगा रहे हैं ठीक हो दोस्तों और साथ ही एक मेरे पास inverter यह UPS माइक्रो टिक का हलाकि इसके इस्तमाल भी नहीं कर रहा है तो अब इसके बाद हमने दिया है अपने आगे इसके जो output supply निकले हुए यह आगे गई है और यह आ गई है यहाँ पर इस बोर्ड पर ठीक है दोस्तों और इस बोर्ड से हमने दो UPS जोड़े हुए है आप पर दो UPS है चुंकि मैंने प्राइमरी OLT को किस UPS से जोड़ा हुए सिंगल और बाकी पूरे कुपमेंट को मैंने इस UPS से जोड़ा हुआ है ठीक है यह भी डेल्टा का है और यह जो UPS है यह आटो स्टार्ट UPS है इसका मैं पता तो थोड़ा सा कि जैसे मान चलिए आप घर सीन बंद हो जाएगी अगर लाइट आ जाएगी तो यह आटोमेटिक फिर चालू हो जाएगा कई कभार UPS होते जिनमें बटन दबा कर आन करना पड़ता है लेकिन यह आटो स्टार्ट है ठीक है और इसके बाद जो इसका मेरे सर्वर सुचज हैं यह सभी उस दूसरी UPS से जुड़े होगी है और साथ ही जितना एयर फाइबर है वो भी मेरा और साथ ही मेरा जितना एयर फाइबर है यह सिस्टम पूरा लगा हुआ है यह भी उस UPS से मैंने ही दिया है ठीक है उसका कारण यह है कि एक बार फाल्ट हुआ था तब से मैंने UPS लगाना शुरू कर दिए उसके पहले मैं direct AC सप्लाई ही देता था और यह बताऊंगे कि inverter के बाद UPS अपने इसके लगाना क्यों जरूरी है तो इसके वराम भी आपको बताऊंगा क्योंकि जब नुकसान हो जाता तब समझ में आता है ऐसे तो नहीं समझ में आता लेकिन जब नुकसान होता व्यक्ति को तभी सीखता है और वही चीज मैं आपको बता रहा हूं कि आपके साथ ऐसा ना हो ठीक दोस्तों